क्रेडिबल सोर्सेज से खबर आ रही है कि कश्मीर में रेड जोन्स में से भी लोग जो हैं वो Trucks के ज़रिए, Tippers, ट्रॉलीज़ के ज़रिए जो है रेड जोन से बाहर जा रहे हैं। इसके कई कारण बताए जा रहे हैं। सबसे बड़ा कारण ये कि ई पासेस लेने में या फिर परमिशंस लेने में लोगों को बहुत दिक्कत आ रही है, जिसके चलते लोग जो हैं Trucks में छुपकर, Tippers में छुपकर जो है रेड जोन से बाहर निकल रहे हैं। एक बहुत बड़ा खतरा हो सकता है इस समय, जिस समय कोरोना वायरस संक्रमण से लड़ने की कोशिश की जा रही है, लेकिन लगातार जो है कोरोना वायरस के केसेस जम्मू कश्मीर में बढ़ते नजर आ रहे हैं। वहीं मैं आपको ये भी बता दूं कि Srinagar से कई ऐसी खबरें आ रही हैं कि लोग जो हैं वो Trucks में Trucks में छुपकर, Tippers में छुपकर, क्योंकि आपको मालूम है कि Trucks को लेकर गाइडलाइंस बिल्कुल क्लियर हैं। ये कहा गया है कि एक ट्रक जो है उसमें एक ड्राइवर और एक क्लीनर जो है वो ट्रैवल कर सकते हैं, और साथ ही में ये भी कहा गया है कि अगर लॉन्ग रूट पे वो ट्रक जाता है तो दो ड्राइवर्स और एक क्लीनर भी उस ट्रक में ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन क्या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ये वेरीफाई कर पा रही है कि वो जो शख्स क्लीनर है वो क्या सच में क्लीनर है या फिर वो कोई ऐसा आदमी है जिसने ट्रक ड्राइवर को पैसे दिए हैं ताकि वो उस ट्रक से रेड जोन से बाहर निकलकर जा सके। आपको मालूम है कि कश्मीर में मेजॉरिटी सभी डिस्ट्रिक्ट्स को रेड जोन कहा गया है, कुछ एक आध डिस्ट्रिक्ट है केवल जिन्हें ऑरेंज जोन में रखा गया था, और वहां पर लगातार केसेस बढ़ने की भी खबर आ रही है। इसीलिए ये देखने को मिल रहा है कि जिन भी शख्स को कश्मीर से ट्रैवल करना है वो जो है Trucks के जरिए ट्रैवल कर रहे हैं। और Trucks में हो ये रहा है कि हालांकि सैंपलिंग की जा रही है जितने भी ट्रक ड्राइवर्स हैं उनकी, जो ट्रक में लोग ट्रैवल कर रहे हैं उनकी, लेकिन बाद में अगर वो क्लीनर क्लीनर नहीं है बल्कि कोई और शख्स है तो उसे ट्रेस करना मुश्किल हो जाता है जब उसे उस रेड जोन से बाहर छोड़ दिया जाता है। ट्रक ड्राइवर्स को भी उनका सैंपल लेके जो है इजाज़त दे दी जाती है कि वो चले जाएं ताकि उनके जो काम है काम में बाधा ना बने। उसके बाद जब उनका सैंपल पॉजिटिव आता है तो उन्होंने जो डिटेल्स लिखवाई होती हैं उन डिटेल्स के बलबूते पर जो है उन्हें ट्रेस किया जाता है। लेकिन जहां तक बात है उन लोगों की जो कि क्लीनर्स नहीं हैं, जो कि Trucks में, जैसा कि पहले भी एक बार देखने को मिला कि एक ड्राइवर जो है Srinagar से एक शख्स जो है निकल कर जाता है और बटोत में वो पकड़ा जाता है और वो ट्रक में ही इस तरीके से ट्रैवल कर रहा था अपने घर जाने के लिए, तो वो भी एक गंभीर मसला है। और इस तरीके के और कई वाकया जो हैं वो Srinagar से देखने को मिल रहे हैं, ऐसी खबर हम तक पहुंच रही है, बहुत ही क्रेडिबल सूत्रों से ये खबर हम तक पहुंच रही है। वहीं मैं आपको ये भी बताऊं कि रिसेंट खबर के मुताबिक जो है और भी केसेस रेड जोन कश्मीर से आए हैं। दो एसएससी एसएसजी के कमांडोज भी कोविड 19 के लिए कश्मीर में पॉजिटिव आए हैं और ये कहा गया है कि ये जो दोनों एसएसजी थे, एक Srinagar के रहने वाले थे, एक बांडीपोरा के रहने वाले थे। मई 27 को इनका टेस्ट, इनका सैंपल लिया गया और मई 29 को उनका जो टेस्ट है वो पॉजिटिव आया। इस बात की कंफर्मेशन हो चुकी है और ये कहा गया है कि ये दोनों एरिया जो है वो रेड जोन है कश्मीर में, जिनसे ये दो लोग जो हैं वो पॉजिटिव आए हैं। तो लगातार जो है कश्मीर से रेड जोन में से पॉजिटिव केसेस आने की खबर आ रही है। ऐसे में वो लोग जो रेड जोन से निकलकर कहीं और जा रहे हैं, एक तो वो खुद के लिए भी मुसीबत है क्योंकि उन्हें नहीं मालूम कि वो कोरोना वायरस पॉजिटिव है या नहीं। अचानक से जब उनकी तबीयत बिगड़ जाएगी तो फिर आखिर वो क्या करेंगे? और साथ ही में ये एक बहुत बड़ी मुसीबत है उन सभी लोगों के लिए जिन जगहों पर ये लोग जा रहे हैं, क्योंकि ये जिस जगह पर जा रहे हैं हो सकता है उस समय तक वहां पर लोकल जो है केसेस नहीं आए हों और आए हों तो बहुत कम आए हों, लेकिन जब ये वहां पर पहुंच जाएंगे, एसिम्टोमेटिक अगर होंगे तो इन्हें मालूम भी नहीं होगा कि ये किन किन लोगों को वहां पर इन्फेक्ट कर देंगे, क्योंकि ये अपनी ट्रैवल हिस्ट्री छुपा कर आए होंगे तो जो आम लोग हैं उन्हें भी नहीं मालूम होगा कि इनकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री है, वो भी इनसे कांटेक्ट बनाने में जो है घबराएंगे नहीं। बहुत ही सीरियल सीरियस मसला है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को इस बारे में सीरियस तरीके से सोचने की ज़रूरत है और किस तरीके से वो वेरीफाई करेंगे कि जो दूसरा शख्स ट्रक में मौजूद है क्या वो असल में क्लीनर है या नहीं है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। वहीं दूसरी ओर आपको मालूम है कि एक सीनियर आईएएस ऑफिसर जो है वो पॉजिटिव टेस्ट करता है कश्मीर में, और आप देखें कि वो कश्मीर से जम्मू आते हैं, जब वो एयरपोर्ट पर उतरते हैं तो उनका सैंपल लिया जाता है। सैंपल लेने के बाद जो जनरल प्रोटोकॉल है आम लोगों के लिए, जनरल प्रोटोकॉल ये है कि आपका सैंपल लिया जाता है तो आपको एडमिनिस्ट्रेटिव क्वारंटीन में रखा जाता है, लेकिन स्पेशल केस में जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है वो स्टेट एग्जीक्यूटिव कमेटी ने बताया था, जैसे कोई प्रेग्नेंट महिला है या फिर कोई गवर्नमेंट ऑफिसर ऑन ड्यूटी है तो उन्हें होम क्वारंटीन किया जाता है, उन्हें एडमिनिस्ट्रेटिव क्वारंटीन में नहीं रखा जाता। फिर आखिर क्या कारण बना कि ये सीनियर आईएएस ऑफिसर जो है इनके टेस्ट का रिजल्ट आने से पहले ही इन्होंने एक हाई लेवल मीटिंग जो है वो चेयर की, जिसमें कई सारे लोग, एक फाइनेंशियल कमिश्नर मौजूद थे, प्रिंसिपल सेक्रेटरी मौजूद थे, एक senior officer disaster management authority के मौजूद थे, health and medical education department के ऑफिशियल्स मौजूद थे, प्रिंसिपल जीएमसी मौजूद थे, जो है मैनेजिंग डायरेक्टर है एक कंसर्न्ड ऑर्गेनाइजेशन के वो मौजूद थे, एक डायरेक्टर, एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट, एक एपिडेमियोलॉजिस्ट। ये वो सारे लोग हैं जो इस समय कोरोना वायरस की जंग में सबसे ज्यादा क्रूशियल पोजीशंस पर बैठे हैं। इन्हीं की वजह से जो है वो यूनियन टेरिटरी की मशीनरी फंक्शन कर रही है और हम कोरोना वायरस से लड़ाई लड़ पा रहे हैं। अगर यही लोग अब क्वारंटीन में हैं, अगर यही लोग कोरोना वायरस के लिए पॉजिटिव आ जाते हैं तो आप सोच सकते हैं किस तरीके से पूरी यूनियन टेरिटरी की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो डगमगा जाएगी। सबसे पहला लैब जो एडमिनिस्ट्रेशन के पार्ट पे था वो ये था कि इनका सैंपल लेने के बाद इन्हें होम क्वारंटीन नहीं किया गया। दूसरा बड़ा लैप्स, ऐसी हाई लेवल मीटिंग जो हो आ, की जानी चाहिए, होनी तो वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए चाहिए, क्योंकि हम पूरे देश में देख रहे हैं कि जहां पर भी मीटिंग्स कंडक्ट की जा रही हैं, किसी भी मामले में मीटिंग्स कंडक्ट की जा रही हैं, अगर प्रधानमंत्री भी, भी कोई मीटिंग कंडक्ट कर रहे हैं तो वो भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कर रहे हैं, ताकि कोई भी ऑफिसर जो है वो दूसरे ऑफिसर को इन्फेक्ट ना कर पाए। अब कोरोना वायरस एक ऐसी बीमारी है जो डिस्क्रिमिनेट नहीं करती। अब ऐसा तो नहीं है कि एक ऑफिसर जो है वो किसी दूसरे ऑफिसर को इन्फेक्ट नहीं कर सकता या आम आदमी में ही कोरोना वायरस फैलेगा, जो ऑफिसर्स हैं उनमें नहीं फैलेगा, ये पॉसिबिलिटी नहीं है। इसीलिए ज़रूरी ये था कि उनका सैंपल लेने के बाद वो खुद को होम क्वारंटीन करते। अगर ऑफिशियल जैसे कि ड्यूटी है, ड्यूटी करनी ज़रूरी है, तो उन्हें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए ये मीटिंग करनी चाहिए थी, तब तक जब तक उनके सैंपल का रिजल्ट पॉजिटिव, सैंपल का रिजल्ट नेगेटिव नहीं आ जाता। अब क्योंकि वो पॉजिटिव आ गए तो उस हाई लेवल मीटिंग में जितने भी लोग मौजूद थे उन्हें अब सेल्फ सेल्फ आइसोलेट करना पड़ रहा है। उनमें से भी अगर कुछ लोग पॉजिटिव आ जाते हैं तब आपके पास क्या उपाय बचेगा? तब आप या तो इन लोगों को रिप्लेस क्योंकि नहीं किया जा सकता आसानी से, यही वो लोग हैं जो at the helm of the affairs हैं, यही वो लोग हैं जो डिसीजन मेकर्स हैं इस समय में कि क्या चीज़ें होनी है, क्या चीज़ें नहीं होनी है। इन्हीं लोगों को ये फैसला लेना है कि अनलॉकडाउन किस तरीके से होना है, लॉकडाउन में रिस्ट्रिक्शंस ईज आउट किस तरीके से करनी है। अगर यही लोग जो हैं वो क्वारंटीन हो जाएंगे तो आखिर किस तरीके से कोरोना वायरस से जंग लड़ी जाएगी। वहीं मैं बात करूं Health and Medical Education Department में जो लोग मौजूद हैं, ऑलरेडी बहुत शॉर्टेज है हमारे यहाँ पर एपिडेमियोलॉजिस्ट की, माइक्रोबायोलॉजिस्ट की, जिनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इस समय में, जिस समय कोरोना वायरस महामारी है। वो लोग भी इस मीटिंग में मौजूद थे। आखिर क्या कारण था कि उन लोगों को इजाज़त नहीं दी जा सकती थी कि वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये मीटिंग करते? वहीं आपको मालूम होगा कि अक्सर जो है प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी ये जो ऑफिसर्स हैं वो कंडक्ट कर रहे हैं, वहाँ पर भी हालांकि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हैं, लेकिन कंप्लीट सेफ्टी पॉसिबल नहीं हो पाती, क्योंकि जब आप एग्जिट करते हैं कहीं से, पॉसिबल हो सकता है कि कोई भी जो एक ऑफिसर है वो उस समय सोशल डिस्टेंसिंग का इतना ध्यान नहीं रख पाते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी अगर कंडक्ट करनी है, जिस तरीके से पहले भी ये कोशिश की गई थी कि व्हाट्सएप के जरिए क्वेश्चंस लिए जा रहे थे, कॉल के जरिए क्वेश्चंस लिए जा रहे थे और उनका जो है लाइव आंसर दिया जा रहा था, उस तरीके से अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कंडक्ट की जाए वो भी एक बेहतर ऑप्शन होगा, क्योंकि इस समय में जो ऑफिसर्स हैं, जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं कि वो डिसाइड करेंगे किस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन को चलाना है, किस तरीके से फैसले लेने हैं कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, वो लोग ही अगर प्रोटोकॉल फॉलो नहीं करेंगे तो आखिर लोग बचेंगे कैसे? जो आम लोग हैं वो क्या सोचेंगे? पहले भी एक इंसिडेंट देखने को मिला जहां पर एक adviser to the Lieutenant Governor है, उनकी जो धर्मपत्नी है वो कोरोना वायरस के लिए पॉजिटिव आती है, उनके बेटे कोरोना वायरस के लिए पॉजिटिव आते हैं, तो उन्हें भी क्वारंटीन में जाना पड़ता है, उनका चार्ज दूसरे एडवाइजर को दे दिया जाता है। इस तरीके से ये वो लोग हैं जो रिप्लेसेबल इजीली नहीं है, इसीलिए इस समय ज़रूरी ये था कि वो भी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर को फॉलो करते। गवर्नमेंट ऑफिसर्स के लिए, गवर्नमेंट ऑफिसर्स जो ऑन ड्यूटी हैं उनके लिए एग्जेम्पशन ऑलरेडी बनाई गई है, उन्हें एडमिनिस्ट्रेटिव क्वारंटीन में 14 दिनों के लिए नहीं रहना है, उन्हें होम क्वारंटीन में रहना है जब तक उनका टेस्ट रिजल्ट नहीं आ जाता। और वहीं टेस्ट रिजल्ट की जहां तक बात है, ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इन लोगों के जो सैंपल्स लिए जाते हैं उन, उन्हें प्रायोरिटी बेसिस पर टेस्ट किया जाए। यानी कि पहले उन लोगों के टेस्ट किए जाएं जैसे कोई डॉक्टर्स हैं, पीजीज हैं, नर्सेज हैं, नर्सिंग ऑर्डरलीज हैं, या फिर ये ऑफिसर्स हैं जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं इस पूरी मशीनरी को चलाने के, उनके अगर सैंपल लिए जाते हैं तो उन्हें प्रायोरिटी देनी चाहिए आम लोगों से। उनके सैंपल ये कोशिश करनी चाहिए कि जल्द से जल्द उसका रिजल्ट आ सके। लेकिन जब तक टेस्ट रिजल्ट नहीं आता तब तक ऐसा हर कोई कह रहा है कि आपको ये अज्यूम करके चलना है कि कोई शख्स जो है वो पॉजिटिव हो सकता है कोरोना वायरस के लिए। और ख़ासतौर पर तब जब ये जो सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं ये कश्मीर से होकर लौटे थे और कश्मीर में आप सभी लोगों को मालूम है कि वहाँ पर कोरोना वायरस की जो बीमारी इन्फेक्शन बहुत तेज़ी से फैल रहा है, वहाँ पर लगातार नए केसेस आ रहे हैं, लगातार वहाँ से जो है इंसिडेंट्स ये देखने को मिल रहे हैं, कभी एक कॉरपोरेटर पॉजिटिव आते हैं, जो है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के गेट कीपर पॉजिटिव आते हैं, इस तरीके के इंसिडेंट्स वहाँ पर सुनने को मिल रहे हैं। तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है। वो जम्मू आए, जम्मू में आकर उनके सैंपल का रिजल्ट आने से पहले ही उन्होंने जो है एक मीटिंग अटेंड की। उस मीटिंग में हालांकि जो ऑफिसर्स हैं वो भी कह रहे हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा गया था, लेकिन सेल्फ आइसोलेट तो आपको तब भी करना पड़ेगा। आप सिम्टम्स आने का इंतजार नहीं कर सकते कि 14 दिन ये ऑफिसर्स जो हैं अब होम क्वारंटीन होकर रहें, काम अपना ना करें, तब तक इंतजार करें तब जब तक इन्हें या तो सिम्टम शो होते हैं या फिर इनका कोरोना वायरस का टेस्ट होता है। टेस्टिंग सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी बेसिस पर इन्हीं लोगों की इस वक्त होनी चाहिए। हालांकि डिवकॉम कश्मीर का भी एक बयान आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि फिलहाल घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। इन ऑफिसर्स का भी ये कहना है कि मीटिंग में पूरे प्रोटोकॉल को फॉलो किया गया था, दूरी इन लोगों ने बनाकर रखी थी, लेकिन फिर भी हमने ये भी देखा कि एक डॉक्टर जिन्होंने केवल एक कोरोना वायरस पॉजिटिव पेशेंट की पल्स को पकड़ा था वो भी बाद में कोरोना वायरस के लिए पॉजिटिव हो गए। तो इस तरह की बीमारी में किसी भी तरह का रिस्क लिया नहीं जा सकता। तो ये दो बड़ी खबरें जो हैं कश्मीर से आई, Srinagar से आई, कि एक तरफ Srinagar एडमिनिस्ट्रेशन को बहुत गंभीरता से सोचना होगा उन सभी लोगों के बारे में जो कि परमिशन ना मिलने के कारण या फिर किसी और कारणवश जो है Trucks में, Tippers में, ट्रॉलीज में जो है निकल रहे हैं रेड जोन से और बाकी एरियाज में जा रहे हैं, क्योंकि ये इन्फेक्शन का सोर्स हो सकते हैं बाकी जगहों में। जम्मू जम्मू कश्मीर में ये भी एक खबर आई थी कि 190 लोग ऐसे थे जिनके वायरस का, जिनके इन्फेक्शन का सोर्स मालूम नहीं चल रहा था। तो क्या ये कम्युनिटी स्प्रेड की ओर इशारा करता है? बहुत बड़ा सवाल है। नंबर ऑफ केसेस जैसे जैसे इंक्रीज हो रहे हैं वैसे वैसे लोगों की परेशानी भी बढ़ रही है। हमें ये कोशिश करनी है कि इस बीमारी को कंट्रोल किया जा सके, ना कि इसे इस तरीके से फैलने दिया जा सके। इस समय जो है लगातार जो है गूफअप्स नजर आ रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन के पार्ट पर भी लैप्स नजर आ रहे हैं। जहां पर जब एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा काम करती है तो हम आप तक जरूर पहुंचाते हैं। वहीं ये कुछ सीरियस मसले हैं जिनका नोटिस इस समय एडमिनिस्ट्रेशन को लेना होगा, लेफ्टिनेंट गवर्नर गिरीश चंद्र मुर्मू को भी लेना होगा और चीफ सेक्रेटरी बीवीआर सुब्रमण्यम को भी लेना होगा, क्योंकि अगर हाई लेवल ऑफिसर्स ही जो है कोरोना वायरस से इन्फेक्ट हो जाते हैं तो फिर आखिर लोअर लेवल पे जो ऑलरेडी मुश्किल जो लोअर लेवल पे लोग काम कर रहे हैं, जो बाकी लोग इन ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट करने का काम कर रहे हैं, वो आखिर किस तरीके से फंक्शन कर पाएंगे। तो फिलहाल इतना ही, आप देखते रहें thestraightline न्यूज़।